क्या गाजा से हो गया तीसरे विश्य युद्ध का आगाज गाजा बनने वाला है तीसरे विश्य युद्ध का एपी सेंटर क्या गाजा से भड़की भारूत की ये बरसा तीसरे विश्य युद्ध के शुरू होने का संखेत है क्या हमास ने इसरेल पर सैक्डो रॉकेट डाग कर दुनिया को तीसरे विश्य युद्ध की तरब धकिल दिया है इसकी आशंका इसलिए भी बढ़ गई है क्योंकि इसरेल ने इसे युद्ध करार दिया है और इस हमले का हिसाब बराबर करने का प्रण लिया है इसरेल की सेना ने अईलान किया है कि किसी भी हमलावर को बक्षा नहीं जाएगा इसरेल के बीम ने वादा किया है कि हमास इसकी बड़ी कीमत चुकाएगा तुनिया एक युद्ध का दंश महीनों से जेल रही है रूस योक्रेन में महीनों से जंग जारी है रूस की दरब से कई बार पर्माणू हमले की चेतावनी भी जारी की जा चुकी है लेकिन अब इस्रेल के बदला लेने वाली कसम दुनिया को डराने वाली है क्योंकि दावा किया जाता है कि इस्रेल के पास भी पर्माणू बम है पर्माडू पंप से लैस देश पर ऐसा हमला किसी बहुत बड़े खत्रे को पुलावा दे सकता है क्योंकि इस्राइल और फिलिस्तीन को लेकर दुनिया बरसों से ही बटी हुई है इस्राइल और फिलिस्तीन जंग से तीसरे विश्वुद के शुरू होने की आशंक और ज्यादा बढ़ गई है और इसी कड़ी में दुनिया के देश अलग-अलग धाराओं में बट गए है इस्राइल और फिलिस्तीन जंग को लेकर दुनिया जहां पर दो खेमे में बट गई है तो वहीं एक खेमा ऐसा भी है जो किसी के भी साथ नहीं है अधिकतर इस्लामिक देश फिलिस्तीनियों के साथ खड़े होने की बात कर रहे हैं तो वहीं इस्राइल के प्रधान मंत्री बेंजमेन नेतनयाहु ने 25 देशों को साथ देने के लिए वो शुक्रिया पहले ही बोल चुके है लेकिन बड़ा सवाल ये है कि इस जंग में कौन सा देश किस के साथ खड़ा है दुनिया के कौन से देश है जो इस्राइल के साथ खड़े है और कौन कौन से देश है जो फिलिस्तीन के साथ खड़े है सबसे पहले आपको बता दें ग्राफिकली कि इस्राइल के साथ कौन कौन से देश खड़े है अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी, आस्ट्रेलिया, अल्बेनिया, आस्ट्रिया, ब्राजिल, कैनिडा, कॉलंबिया, साइप्रस, जॉर्जिया, हंगरी, इतली, स्लोवेनिय और युक्रिय ये तमाम देश हैं जो इसराइल के साथ फिलहाल खड़े होए हैं तो दूसरी इसलामिक देश हैं जो इसराइल के खिलाफ हैं तो तुर्की के राश्ट्रपती इस बीच जो रेच्वेप, तैयप, आर्दौान है उन्होंने एक कदम आगे बढ़कर इसराइल को भी सक्त चेतावनी दे डाली है क्योंकि देखे इसराइल भी रिटालियेट कर रहा है उन् भारत ने दोनों पक्षों के बीच किसी का ना तो समर्थन किया है और ना ही वो पक्ष में आया है तो भारत ने ना किसी का समर्थन किया है ना ही भारत किसी के पक्ष में आया है वहीं रूस की आपको बता दें क्या स्थिती है फिलाल रूस भी इसराइल और फिलिस्तीन वि इस्राइल पर हमास के आतंकी हमले के बाद प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने प्रतिक्रिया दी है मोदी ने कहा कि इस्राइल में आतंकवादी हमलों के खबर से गहरा सद्मा लगा है हमारी समवेदनाएं और प्रार्थनाएं निर्दोश, पीडितों और उनके परिवारों के साथ है हम इस कठिन समय में इस्राइल के साथ एक जुटता से खड़े है पिछले सा मई के बाद पहली बार घाजा पट्टी में इस्राइल पर मिसायलों की बोचहार की गई है इस हमले के बाद बरसों से सोलकते एक और फ्रंट पर जंग की शुरबात हो गई है अगर दुनिया के वार फ्रंटों की बात करें तो रूस और योकरेन के बीच पहले से ही जंग चल रही है इस्राइल और इरान का युद्ध कभी भी छिड़ सकता है इरान अपने साथ कई और मुस्लिम मुलकों को इस्रेल के खिलाब खड़ा कर सकता है लीबिया में भी इस्रेल के खिलाब गुस्से को लेकर विरोध प्रदर्शन और बवाल हो रहा है चीन और ताइवान के बीच आए दिन जंग की आहट सुनाई देती है तीसरा वार फ्रन्ट किम जोंग उनने दक्षिन कोरिया के खिलाब खोल रखा है अफरीका के देश नाइजर में फ्रांस के खिलाब बगावत भड़की होई है भविश्य में पोलेंड और बेलारूस के युद्ध से भी इमकार नहीं किया जा सकता है रूस और फिनलंड के बीच भी बॉर्डर पर तनाव वरकरार है अर्मेनिया और अजर्बाइजान के बीच गोली बारी जारी है शीन और ताइवान में भी तनातनी लगातार जारी है नौर्थ कोरिया, साउट कोरिया के बीच युद्ध के मूर्चे सज रहे है क्योंकि नौर्थ कोरिया के तानाशा किम जोंग लगातार उकसाने वाले का रिवाई करते हुए खतरनाक परमाणू मिसाइलों का परिच्छन कर रहे हैं तीसरे विश्युत की एक वज़ए परमाणू हथियारों की होड भी बन सकती है क्योंकि कई देश लगातार गुपचुप तरीके से परमाणू ताकत को बढ़ा रहे हैं इसकी सीक्रेट रिपोर्ट भी आपको दिखाने वाले हैं लेकिन उससे पहले इसरेल के परमाणू ताकत को जान लेना भी बहुत जरूरी है इसरेल की सैनने शक्ती दुनिया से छिपी नहीं इसरेल हर और दुश्मनों से खेरा हुआ है फिर भी किसी की हिम्मत नहीं है कि उससे सीधा पंगा ले सके इसके पीछे इसरेल की ताकत वर सीना है इसरेल के घातक हतियार है इसरेल के परमाणू हतियार है लेकिन इस्रैल अर्से से अपने पर्माणू हत्यारों पर खुल कर बोलने से बचता आया है लेकिन खुफिया रेपोर्ट बताती है कि इस्रैल 1950 से गुप्त रूप से पर्माणू हत्यार बनाने में लगा था दुनिया से छिप छिप कर पर्माणों बंब बनाने में लगा था 29 साल बाद उसे तब काम्याभी मिली जब 22 सितंबर 1989 को रहस समय पर्माणों परिक्षन किया दाबा तो ये भी किया जाता है कि इसरेल में पर्माणों मिसाइलों के लिए ऐसे साइलों बने हुए हैं जहां पर्माणों मिसाइलों को लगाया गया है इन साइलों की गहराई करीब 170 फीट है साइलों का भूमिगत परिसर तीन हिस्सों में बटा है पहले हिस्से में मुख्य साइलो है, जो मिसाइल का लॉंच पैड है, यहीं परमाणू बंसे लैस मिसाइलें भी रखी जाएंगी, दूसरा हिस्सा मास्टर कंट्रोल रूम होता है, जहां मिसाइल लॉंच का बटन होता है, तीसरे हिस्से में मिसाइल सेंटर में काम करने वालो Research Center है, जहां ताकतवर हत्यार बनाने का काम किया जाता है Stockham International Peace Research Institute के मताबिक इसरेल के पास करीब 90 पर्माणू हत्यारों का जखीरा है, लेकिन इसरेल ने कभी भी खुद को पर्माणू हत्यारों से संपन्न देश नहीं बताया है, लेकिन इशारों ही इशारों में अपनी पर्माणू ताकत की दौस दुनिया को दिखाते आया है। लेकिन इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता। कि इज्रैल पर इस सुवक्त दो तरप से हमले का डर है। पहला है फिलिस्तीक। जिससे देद अनाधन हमले शुरू हो गया है। वहीं दूसरा देश इरान है जिसने इज्रैल को कई बार वीडियो जारी कर धमका चुका है। वीडियो नंबर एक वीडियो नंबर दो वीडियो नंबर दो ये तीन वीडियो तो बस बानगी है। इरान, इस्रैल में खौफ भरने के लिए ऐसे कई वीडियो रिलीज कर चुका है। ये वीडियो इस्रैल के लिए किसी चेतावनी से कम नहीं। इरान ने इस्रैल को खुली धमकी दे रखी है। अगर उसने इरान के पर्मानु ठिकानों की तरब देखा तो उसके शहर तेल अवीब को तबाह कर दिया जाएगा। वीडियो में दिखाया गया है कि कैसे इरान की मिसाइलों ने मोचा समाल रखा है। इरान के मीडिया के मताबिक इन मिसाइलों के निशाने पर इस्रैल का तेल अवीब शहर था। कहा गया कि अगर इरान के पर्मानों ठिकाने पर हमला हुआ तो इस्रैल का शहर तील अवीब मलबे में बदल जाएगा इस्रैल को धमकी दी गई कि उसके हमला करने वाले विमानों को उतरने के लिए जमीन तक नहीं बचेगी यानि अगर वो हमले के बाद बच कर लौट भी गए तो इस्रैल में लैंड नहीं कर पाएंगे इरान इस्रैल की बरसो पुरानी दुश्मनी बहुत ही खतरनाक मुकाम पर पहुँच गई है वज़ा बना है इस्रैल के प्रधान मंत्री बैनियमिन नेतनियाहू का संयुक्त राश्ट महासभा के मंच से इरान को दी गई सीधी धमकी इरान को दी गई सीधी धमकी सुना अपने दुनिया की सबसे बड़ी पंचायत से बनेमिन नेतनियाहू ने इरान को परमाणू धमकी दे डाली नेतनियाहू ने इरान को परमाणू शक्ती बनने से रोकने की बात कही सिर्फ इतना ही नहीं नेतन्याहू यहां तक धमका गए कि उनके रहते इरान पर्माणू बम नहीं बना पाएगा। इरान को पर्माणू बम से दूर रखने के लिए इसरैल अपनी पूरी ताकत लगा देगा। इस तनातनी में भी एक नए युद्ध की आहट सुनाई देदी है। इन दो सेटेलाइट तस्वीरों ने दुनिया की धरकने बढ़ा रखी हैं। पहली तस्वीर इरान की सबसे बड़ी नातांज न्यूक्लियर साइट की है। इरान ने अपने इस साइट को जागनूस के पहाड़ों के बीच तैयार किया है। सेटेलाइट इमेच से इस बात का भी बता चला है कि इरान नातांज न्यूक्लियर साइट के पहाड़ में सुरंगे खोद रहा है। ये सुरंगे इतनी गहरी हैं कि इस पर कोई भी हमला बे असर साबित होगा। दावा ये किया गया है कि ये सुरंगे 260 फीट से 328 फीट तक की गहराई तक खोदी गई हैं। यहीं इरान अपनी नई न्यूक्लियर साइट को बना रहा है। इसको एतनी गहराई में इसलिए बनाया गया है ताकि अमेरिका या फिर इसरेल के हमलों से इसे बचाया जा सके। इसे अब दूसरी सैटेलाइट तजवीर के जरिये समझ सकत क्योंकि इसे इस लिहाज से डेजाइन किया गया है। तुनिया पर एक बर फिर न्यूक्लियर टेस्ट का खौफ का खत्रा मंडराने लगा है। रूस, अमेरिका और चीन तीनों देशों के न्यूक्लियर टेस्टिंग साइटों पर हल चल है। न्यूक्लियर टेस्टिंग सा सेटलाइट इमिज से पता चला है कि रूस के सबसे बड़े पर्मानु परिक्षनस्थल का काफी विस्तार हुआ है। पहाडों में गहरी सुरंगे खोदी गई है। नियोकलियर साइट पर हुए इस नए निर्मान से साफ हो जाता है कि रूस पर्मानु परिक्षन की तयारी कर रहा है। पर्मानु वमों की लिमिट तय करने वाले करार को स्थागित कर व्लादे मिर्फोतिन ने अपने इरादे पहले ही जदा दिये है। अब अमेरिका के निवादा पर्मानु परिक्षन अस्थल की सेटेलाइट तस्वीरों ने दुनिया की नई नियोकलियर पिक्षर का ट्रियर दिखा दिया है। यह अमेरिका का निवादा पर्मानु परिक्षन अस्थल है। यह अमेरिका किसी भी वक्त नए और पहले से भी ताकतवर पर्मानु परिक्षन का परिक्षन कर सकता है। हम आपको पश्यमी चीन के दो रेगिस्तानों के बीट सूखी हुई नमक की जील में बनी लोप नूर परमाणू परिक्षण अस्थल ले चलते हैं जिसके सैटलाइट तस्वीरों के सामने आने के बाद चीन की न्यूकलियर साज़िश का परदा फाश हो गया है यह चीन के परमाणू परिक्षण अस्थल की सैटलाइट तस्वीर है पश्यमी चीन में दो रेगिस्तानों के बीट सूखी हुई नमक की जील लोप नूर में चीन का परमाणू परिक्षण अस्थल है सेटेलाइट इमेच से पता चलता है कि यहां परमाणू बम के परिक्षन के लिए कुल पांथ सुरंगे बन करते यार है पांचमी भूनिगत सुरंग की खुदाई चल रही है नई सडके बनाई गई है 2022 और 2023 में ली गई तज़्वीरों की तुलना से पता चलता है कि हां सुरंग की खुदाई से निकले डेर का आकार लगातार बढ़ता जा रहा है विशलेशकों का मानना है कि चीन यहां सुरंगों का विस्तार कर रहा है यहां प्रशासनिक एमंग सहयोग शत्र साफ साफ नजर आ रहा है नया परमाणू गोदाम भी मौझूद है यानि परमाणू बं के परीक्षन से लेकर परमाणू बं को रखने के लिए गोदाम चीन ने यहां सब कुछ तयार कर लिया है रूस, अमेरिका और चीन की नियूप्लियर टेस्टिंग साइट पर हो रहे नए निर्माण ने दुनिया को एक बर फिर डरा दिया है क्योंकि वार फ्रंट पहले से अक्टिव है अगर नए परमाणू बं को बनाने की होड में वूस, अमेरिका और चीन के साथ साथ उत्तर कूरिया और खाड़ी देशों ने भी परमाणू ताकत बढ़ानी शुरू कर दे तो फिर तीसरे विश्य युद्ध को टालना नाममकिन होगा